YouTube channel pariksha sahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु, जैसे कि आपको पता ही है, हम KVS tgt PGT history की तैयारी कर रहे हैं। किसकी? KVS tgt sst और PGT history की आपकी प्रिपरेशन हो रही है, आपकी तैयारी चल रही है, कंटिन्यूटी आपकी कंटिन्यू क्या MARATHON CLASS और टेस्ट चल रहे हैं, तो आपको भी क्लास में रेगुलरिटी बना के रखनी है, कंटिन्यू अपनी क्लास लेनी है। चलिए आपके लिए कुछ लाइनें लिखी है बच्चों। आप लाइनें क्या है, चलिए लाइन पढ़ती है। आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है, यही समय है। आंखों में क्या है, नींद बहुत है पर सोना नहीं है, यही समय है कुछ करने का, इसे खोना नहीं है। तो क्या जो आंखों में नींद तो बहुत है पर हमें सोना नहीं है, क्योंकि हमें जॉब चाहिए, सिलेक्शन चाहिए। KVS tgt PGT में क्या चाहिए, सिलेक्शन चाहिए, जॉब चाहिए, जॉब चाहिए, सेटल होना है, हमें क्या करना है, तो जॉब चाहिए। तो आंखों में क्या है हमारे, नींद बहुत है, नींद तो आ रही है लेकिन हमें सोना नहीं है। तो यही क्या समय है, यही जो समय है कुछ करने का, इस समय को हमें खोना नहीं है, इस समय को यूज़ करना है, इस समय को यूज़ करना है, तो हमें सोना नहीं है। अपनी, अपनी लाइफ में क्या करना है, कुछ करना है। तो हमें जो नींद है वो बहुत आ रही है पर हमें सोना नहीं है, कुछ करके दिखाना है, कुछ करके दिखाना है तो सोएंगे नहीं। और इसी समय में कुछ करना है, इसी समय में क्या कुछ करना है, इस समय को हमें खोना नहीं है। जो समय निकल गया वो दोबारा से वापस नहीं आता। तो चलिए आगे देखते हैं। अब हम आगे क्या दिया गया है, आगे हमारा है नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। नेक्स्ट पेज पे क्या दिया गया है हमारा, KVS previous year paper book है। KVS के जो प्रीवियस ईयर के पेपर बुक दी गई है आपको, इसमें कौन कौन सी लाइब्रेरी के प्रीवियस ईयर के पेपर है, पीआरटी और टीजीटी तीनों के प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, जो आपको सिर्फ तीस रुपये में, कितने रुपए में, तीस रुपये में आपको मिल रहे हैं। जो लिंक होगा वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके परचेस कर लेना। प्रीवियस ईयर के पेपर आपको कहाँ से मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के जो पेपर है वो आपको लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहां से जाके ले सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा ये KVS tgt SST, KVS की जो टीजीटी SST और PGT MARATHON CLASS हमारी कंटिन्यू चल रही है। कंटिन्यू क्या चल रही है, टीजीटी SST और PGT history की कंटिन्यू MARATHON CLASS आपको मिल रही है। आपकी प्रिपरेशन जो KVS की है वो बेहतर करने के लिए आपके लिए कंटिन्यू क्लासेस लग रही है, टेस्ट डेली हो रहे हैं आपके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अब हम नेक्स्ट पेज पे ये हमारी क्लास कौन सी है? ट्वेल्थ क्लास है ये हमारी, बारहवीं जो क्लास है, बारहवीं क्लास है आज की हमारी। कौन सी MARATHON क्लास है? कौन सी हमारी बारहवीं MARATHON क्लास है हमारी। बारहवीं क्या है? MARATHON क्लास है। जो इलेवन, जो ग्यारह क्लास हो चुकी है वो आपको प्लेलिस्ट में जाके मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको। तो वे ग्यारह क्लास भी आप देखिए। ये हमारी बारहवीं क्लास है आज की, कौन सी बारहवीं क्लास है। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपने फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया? चाणक्य का फर्स्ट क्वेश्चन में दिया गया हमारा चाणक्य का अन्य नाम था। किसका? चाणक्य का अन्य नाम पूछा गया है। तो बताइए जो चाणक्य का अन्य नाम था वो क्या था? Option A Bhatt Swami, option B Vishnugupta, option C Rajashekhar, option D Vishakhadatta. तो चाणक्य का जो अन्य नाम था वो आपको बताना है। चाणक्य का अन्य नाम क्या था? चाणक्य का जो अन्य नाम था वो ऑप्शन बी विष्णुगुप्त इसका राइट आंसर होगा। विष्णुगुप्त क्या हमारा सही उत्तर होगा। विष्णुगुप्त इसका सही उत्तर है। जो चाणक्य का अन्य नाम था वो विष्णुगुप्त था, या विष्णुगुप्त का जो नाम था वो चाणक्य था। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का option A, option B, option B क्या हमारा सही उत्तर है। जो चाणक्य का अन्य नाम था वो विष्णुगुप्त या विष्णुगुप्त का अन्य नाम चाणक्य है, आप इस तरह बोल सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का पहले पर्सन का ऑप्शन बी विष्णुगुप्त इसका सही उत्तर होगा। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपने अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Question number second, second question क्या है हमारा? सेकंड क्वेश्चन में दिया गया है निम्नलिखित निम्नांकित में से निम्नांकित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? क्वेश्चन सेकंड में दिया गया है निम्नांकित जो दिए गए चार ऑप्शन इनमें से जो किसकी तुलना पूछी गई है, जो मैकियावेली के प्रिंस, मैकियावेली का जो प्रिंस था उससे की जाती है। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा? कालिदास का मालविकाग्निमित्र, ऑप्शन बी कौटिल्य का अर्थशास्त्र, ऑप्शन सी वात्सायन का कामसूत्र, ऑप्शन डी तिरुवल्लुवर का तिरुक्कुरल, तिरुक्कुरल। तो बताइए किसकी तुलना जो है इनमें से चार ऑप्शन में से किसकी जो तुलना है वो मैकियावेली के जो प्रिंस है उससे की जाती है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का उत्तर बताइए किसकी तुलना है जो प्रिंस से की जाती है, जो मैकियावेली का जो प्रिंस था उससे की जाती है। तो क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन बी कौटिल्य का अर्थशास्त्र, कौटिल्य का अर्थशास्त्र। सो क्वेश्चन नंबर सेकंड का हमारा जो सही उत्तर होगा वो क्या है?
जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उससे की जाती है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र से जो तुलना की जाती है किसकी, जो मैकियावेली के प्रिंस थे उसकी की जाती है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन बी कौटिल्य के अर्थशास्त्र इसका सही उत्तर होगा। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अपने अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Question number third, question number third दिया गया हमारा तीसरा प्रश्न है। इसमें पूछा गया वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी। क्वेश्चन थर्ड में क्या दिया गया है, वह शासक पूछा गया है कि वह शासक कौन था, कौन सा शासक है जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए, किस पर, राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े अपने बड़े जो भाई था, अपने बड़े भाई सुशीम की हत्या की थी। किसने, जो वो शासक पूछा गया है जिसने राज सिंहासन पर, किस पर बैठने के लिए, जो राज सिंहासन होता है, राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपना जो बड़ा भाई होता है सुशीम, उसकी हत्या की थी। तो वह कौन सा शासक था जिसने अपने बड़े भाई की हत्या की थी राज सिंहासन या फिर राजा बनने के लिए? तो पहला ऑप्शन है हमारा Ashoka, option B Ajatashatru, option C Kanishka, option D Simuka. Question number third का जो सही उत्तर है, क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही उत्तर है हमारा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए हमारा क्या है, सही आंसर है अशोक। अशोक क्या था, अशोक ने, अशोक वो शासक था जिसने राज सिंहासन या फिर राजा बनने के लिए अपने जो बड़ा भाई था उसकी हत्या कर दी थी। को बड़े भाई का नाम क्या था, सुशीम। सुशीम की हत्या की थी। इसमें आपसे नाम भी पूछ सकते हैं कि अशोक जो शासक था उसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने भाई, बड़े भाई, बड़े भाई का क्या नाम था, ये भी पूछ सकते हैं कि जो बड़ा भाई है वो कौन था, सुसीम की हत्या की थी। किसको, उसकी जो सुसीम था उसकी हत्या की थी। किसने, जो अशोक शासक है उसने अपने बड़े भाई राज, अपने बड़े भाई की हत्या की थी। किस लिए, राज सिंहासन पर बैठने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन ए अशोक इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number fourth. Next question है हमारा फोर्थ क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन में क्या दिया गया हमारा, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था। क्वेश्चन फोर्थ में पूछा गया है जो सम्राट अशोक कौन, जो सम्राट अशोक की वह पत्नी पूछी गई है कि वह कौन थी, कौन सी, सम्राट अशोक की वह पत्नी पूछी गई है कि कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था। किसको, सम्राट अशोक को जो प्रभावित किया था उसकी सम्राट अशोक की वह पत्नी पूछी गई है कि वह कौन सी पत्नी थी जिसने उसको प्रभावित किया था। Option A Chandalika, option A क्या है हमारा, Chandalika. Option B Charulata, option C Gautami, option D Karuvaki. तो जो अशोक की पत्नी पूछी गई है जिसने उसे प्रभावित किया था कि वह कौन सी पत्नी थी, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ऑप्शन डी, ऑप्शन डी क्या है हमारा? कारुवाकी। कौन सी पत्नी? कारुवाकी वह पत्नी थी जिसने उसे प्रभावित किया था। किसको? अशोक को प्रभावित किया था। किसने? कारुवाकी ने। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ऑप्शन डी कारुवाकी इसका सही उत्तर होगा। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number five. Question number five दिया गया है, इसमें पूछा गया अशोक ने, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया है? क्वेश्चन फिफ्थ में पूछा गया अशोक ने अपने सभी, अपने सभी क्या, जो अभिलेख में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया, किस प्राकृत का प्रयोग पूछा गया कि कौन सी प्राकृत का उसने उपयोग किया है, किसमें अप जितने भी उसके अभिलेख है उसमें एक रूपता से किस प्राकृत का, किस प्राकृत का जो प्रयोग किया है वो पूछा गया है कि कौन सी प्राकृत का उसने उपयोग किया है या प्रयोग किया है। Option A Ardhamagadhi, option B Shauraseni, option C Magadhi, option D Angika. Option D क्या है हमारा? अंगिका। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का ऑप्शन ए अर्धमागधी इसका सही उत्तर होगा। अर्धमागधी क्या है हमारा? सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का ऑप्शन ए अर्धमागधी इसका सही उत्तर होगा। अर्धमागधी क्या है हमारा? सही उत्तर है। तो अशोक ने किसके, जो अशोक था उसने अपने सभी एक अभिलेख, जितने भी अभिलेख थे उसमें एक रूपता अधिमागधी प्राकृत का प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number sixth. Next question है question number sixth. Question number sixth में क्या दिया गया हमारा? बिंदुसार ने, कौन से, जो बिंदुसार है उसने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? क्वेश्चन सिक्स्थ में पूछा गया। छठे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? छठे क्वेश्चन में पूछा गया बिंदुसार ने, कौन से ने, जो बिंदुसार था उसने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? किसने? बिंदुसार ने जो विद्रोही थे उनको कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? Option A Suvarnagiri, option B Takshashila, option C Ujjain, option D Vaishali. तो बताइए अशोक ने कहाँ पर विद्रोहियों को कुचला था? विद्रोहियों को जो कुचलने के लिए किसने, जो बिंदुसार ने था उसने अशोक को कहाँ भेजा था? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन बी तक्षशिला में। कहाँ पर? तक्षशिला में भेजा था। कहाँ पर भेजा था अशोक को? तक्षशिला में भेजा था, जहाँ पर वो विद्रोही को कुचलने के लिए गया था। किसके द्वारा? बिंदुसार के द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन बी, छठे क्वेश्चन का हमारा तक्षशिला उत्तर होगा। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number seven, next question है हमारा सातवां क्वेश्चन है। इसमें क्या दिया गया? निम्नलिखित में वह, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवान पियादशी भी था? क्वेश्चन सातवें में क्या पूछा गया? सेवेंथ क्वेश्चन में पूछा गया है वह व्यक्ति पूछा गया है कि वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम, किसका जो नाम है देवान पियादशी भी था। देवान पियादशी भी जो था वो व्यक्ति पूछा गया है कि कौन सा वह व्यक्ति था जिसका नाम देवान पियादशी भी था। Option A Ashoka, option B Chandragupta, option C Gautam Buddha, option D Mahavir. तो कौन सा व्यक्ति था जिसका नाम जो था देवान पियादशी था? तो क्वेश्चन नंबर सातवें का क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवन है इसका ऑप्शन ए अशोक। अशोक वो शासक है या व्यक्ति है जिसका नाम जो था वो देवान पियादशी भी था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन ए अशोक इसका सही उत्तर होगा। अशोक का नाम क्या है? देवान पियादशी भी था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number eight. Question number eight दिया गया हमारा। क्वेश्चन नंबर एट में क्या दिया गया? निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? क्वेश्चन एट में दिया गया है निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो क्या पूछा गया? जो प्राचीनतम राजवंश है वो पूछा गया है कि कौन सा जो इसमें से है। चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से कौन सा प्राचीनतम जो राजवंश है वो पूछा गया है। ऑप्शन ए मौर्य है, option B Gupta, option C Kushan, option D Kanva. तो बताइए कौन सा वो राजवंश है जो प्राचीनतम राजवंश है? क्वेश्चन नंबर आठ का, क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन ए। ऑप्शन ए क्या है हमारा? मौर्य है। मौर्य क्या है हमारा? प्राचीनतम राजवंश है। क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन ए मौर्य इसका सही उत्तर होगा। मौर्य क्या है हमारा? सही उत्तर है। तो क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number nine. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन इसमें क्या दिया गया है? कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? क्या पूछा गया नाइन क्वेश्चन में? नाइन्थ क्वेश्चन में पूछा गया जो कौटिल्य चाणक्य किसका जो प्रधानमंत्री था? बताइए जो किसका प्रधानमंत्री था? कौन? कौटिल्य या चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? Option A Chandragupta second, option B Chandragupta Maurya, option C Ashoka, option D Ajatashatru. तो बताइए कौटिल्य जो चाणक्य है वो किसका प्रधानमंत्री था? इसका जो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो हमारा सही उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य का वो प्रधानमंत्री था। कौन? कौटिल्य या चाणक्य जो था वो चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन बी क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा question number ten. Question number ten दिया गया है, कलिंग कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? क्वेश्चन नंबर टेन में दिया गया जो कलिंग विजय के उपरांत, कल कौन सी विजय के, जो कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो कौन से धर्म को अंगीकार कर लिया था? Option A Buddhism, option B बौद्ध, option C Hindu, option D Jain. तो बताइए जो कलिंग विजय के उपरांत जो अशोक था, कौन सी विजय के, जो कलिंग विजय के बाद या उपरांत अशोक महान ने, अशोक महान ने किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बौद्ध को अंगीकार कर लिया था। कौन सा धर्म को? बौद्ध को अंगीकरण कर लिया था। किसने? अशोक ने। कौन सी विजय के बाद? कलिंग विजय के बाद। तो क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन बी बौद्ध इसका सही उत्तर होगा। बौद्ध क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number eleven. Question number eleven दिया गया हमारा, चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी? क्वेश्चन इलेवन में क्या पूछा गया है? जो चंद्रगुप्त है, कौन? जो चंद्रगुप्त है उसके जो शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी? जो चंद्रगुप्त शासन था उसका विस्तार यानी कि जो उसका शासन था उसे फैलाने में किसने मुख्य रूप से मदद की थी, उसका नाम पूछा गया कि कौन था वो जिसने चंद्रगुप्त का साथ दिया था, चंद्रगुप्त की जो मदद थी वो की थी किसे, जो उसका शासन था उसको फैलाने या विस्तार करने में जो मुख्य रूप से मदद की थी वो पूछा गया। तो क्वेश्चन ऑप्शन ए है हमारा शुद्धोधन, ऑप्शन बी उपा Umagupta, option C Chanakya, option D Shudraka. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन सी चाणक्य क्या है हमारा सही उत्तर है। चाणक्य इसका सही उत्तर होगा।
क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन सी चाणक्य इसका राइट आंसर है। चाणक्य क्या हमारा राइट आंसर है। तो चंद्रगुप्त के जो शासन था उसे विस्तार यानी कि उसे फैलाने में, जो चंद्रगुप्त का जो शासन था उसे फैलाने में चाणक्य ने मुख्य रूप से मदद की थी। क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन सी चाणक्य इसका सही उत्तर होगा। चाणक्य क्या हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number twelve, question number twelve दिया गया है हमारा सांची। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या दिया गया है? सांची किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? क्वेश्चन ट्वेल्व में क्या दिया गया हमारा जो सांची है, कौन सी जो सांची है वो किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? क्वेश्चन ट्वेल्व में दिया गया है सांची कौन सी कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? Option A Jain, option B बौद्ध, ऑप्शन सी मुस्लिम, ऑप्शन डी ईसाई। तो बताइए जो सांची है वो कौन सी कला या मूर्ति कला का निरूपण करता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन बी बौद्ध। तो जो सांची है वो बौद्ध कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है। क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन बी बौद्ध इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह का बौद्ध क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirteen. Question number thirteen में क्या दिया गया? प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। क्वेश्चन थर्टीन में क्या पूछा गया है? जो प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक पूछा गया है, किसका जो प्राचीन टाइम था उसमें जो भारत का फेमस जो शासक था वो पूछा गया है जिसने अपने जीवन के अंतिम, जिसने जो अपनी लाइफ टाइम था, अपना जो लाइफ साइकिल था उसके जो एंडिंग टाइम था, क्या जो एंडिंग यानी कि जो अंतिम दिन थे, एंडिंग डे चल रहे थे, उसमें जैन धर्म को अपनाया था। क्या अपनाया था? जैन धर्म को अपनाया था। Option A Chandragupta Maurya, option B Ashoka, option C Samudragupta, option D Bindusara. तो बताइए बच्चों कौन सा वह फेमस शासक था जो प्राचीन एशियन टाइम में, एशियंट इंडिया में कौन सा वो फेमस शासक था जिसने अपने जो एंडिंग यानी कि जो अंतिम दिन चले थे, क्या चले थे, जो जीवन के अंतिम दिन होते हैं उसमें जैन धर्म को अपनाया था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त मौर्य कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य वो फेमस शासक था किसका? जो प्राचीन भारत था उसमें जो फेमस प्रसिद्ध जो शासक था चंद्रगुप्त मौर्य था, जिसने अपने अंतिम जो जीवन के अंतिम दिन होते हैं उनमें जैन धर्म को अपनाया था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number fourteen. Next question दिया गया हमारा फोर्टीन क्वेश्चन है।
इसमें दिया गया मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? क्वेश्चन फोर्टीन में क्या दिया गया है? जो मौर्य साम्राज्य है उसकी स्थापना पूछी गई है कि किसने की थी। तो बताइए बच्चों, जो मौर्य साम्राज्य है उसकी जो स्थापना थी वो किसने की? Option A Bindusara, option B Chandragupta Maurya, option C Ashoka, option D Bimbisara. तो किसने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य क्या है हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन फोर्टीन का ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, question number fifteen. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया है। इसमें पूछा गया है जो मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? क्या जो मौर्य साम्राज्य है उसमें जो प्रचलित मुद्रा है उसका नाम पूछा गया है कि क्या नाम था। जो मौर्य साम्राज्य में मुद्रा चलती थी उसका नाम पूछा गया है। ऑप्शन ए पन, ऑप्शन बी तोल, ऑप्शन सी काकनी, ऑप्शन डी दिनार। तो बताइए कौन सी मुद्रा है जो मौर्य साम्राज्य में चलती थी? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन ए पन वो मुद्रा है। कौन सी? जो पन मुद्रा है वो मौर्य साम्राज्य में प्रचलित थी, प्रचलन था उस मुद्रा का मौर्य साम्राज्य में। तो question number fourteen, question number ये नेक्स्ट हमारा कौन सा था? फिफ्टीन क्वेश्चन है, पंद्रहवा क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन ए पन इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number sixteen, question number sixteen दिया गया हमारा। इसमें पूछा गया निम्नांकित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या पूछा गया है हमारा? पूछा गया है कि कौन, इनमें दिया गया है जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से कौन जो है वो मौर्य वंश का, कौन से जो मौर्य वंश है उसका शासक नहीं है। Option A Ajatashatru, option B Chandragupta Maurya, option C Ashoka, option D Bindusara. तो बताइए कौन सा वो शासक है, कौन सा वो शासक है जो मौर्य वंश का शासक नहीं है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपको बताना है जो मौर्य वंश का शासक नहीं है उसका नाम बताना है, वही हमारा सही उत्तर होगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन ए अजातशत्रु इसका सही उत्तर होगा। अजातशत्रु क्या है हमारा सही उत्तर है। जो अजातशत्रु था वो मौर्य वंश का शासक नहीं था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर है।
चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number seventeen. Next question में क्या दिया गया? सेवनटीन क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? क्वेश्चन सेवनटीन में क्या पूछा गया है? जो अशोक का, किसका? जो अशोक है उसका उत्तराधिकारी पूछा गया है कि अशोक का जो उत्तराधिकारी था वो कौन था? Option A Kunal, option B Bindusara, option C Rahul, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो अशोक का उत्तराधिकारी था वो कौन था? अशोक किसका? जो अशोक है उसका उत्तराधिकारी पूछा गया है कि अशोक का उत्तराधिकारी कौन था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए कुणाल इसका राइट आंसर होगा। कुणाल क्या है हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन ए कुणाल इसका सही उत्तर होगा। कुणाल क्या है हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन सेवनटीन का ऑप्शन ए कुणाल इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अपने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number eighteen. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन एटीन दिया गया है। क्वेश्चन एटीन में क्या पूछा गया है? मुद्रा राक्षस का कौन सा जो मुद्रा राक्षस है उसका लेखक पूछा गया है कि कौन था, किसका? जो मुद्रा राक्षस है उसका लेखक का नाम पूछा गया है कि मुद्रा राक्षस का लेखक कौन है। Option A Ashwaghosh, option B Visakh Dutt, option C Kalidas, option D Bhas. तो मुद्रा राक्षस का जो लेखक है वो पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर एटीन पूछा गया है हमसे, जो मुद्रा राक्षस है उसका जो लेखक था वो कौन है। क्वेश्चन नंबर एटीन का ऑप्शन बी विशाख दत्त इसका सही उत्तर होगा। विशाख दत्त क्या है हमारा सही उत्तर है। तो विशाख दत्त क्या था? मुद्रा राक्षस का लेखक था। क्वेश्चन एटीन का ऑप्शन बी विशाख दत्त इसका सही उत्तर होगा। मुद्रा राक्षस का जो लेखक होता है वो विशाख दत्त था। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का ऑप्शन बी विशाख दत्त इसका सही उत्तर होगा। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number nineteen. Question number nineteen दिया गया है। क्वेश्चन नाइनटीन में क्या है? क्वेश्चन नाइनटीन में पूछा गया है विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है। क्या क्वेश्चन नाइनटीन में क्या दिया गया हमारा जो विशाख दत्त के किसके जो विशाख दत्त है उसके जो प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है। Option A तो मुद्रा राक्षस की क्या पूछी गई है? विषय विषय वस्तु विषय वस्तु पूछी गई है। ऑप्शन ए, प्राचीन हिंदू जनश्रुति के देवताओं और राक्षसों के बीच संघर्ष के बारे में। ऑप्शन बी, एक आर्य राजकुमार और एक कबीलाई महिला की प्रेम कथा के बारे में। ऑप्शन सी, दो आर्य कबीलों के बीच सत्ता के संघर्ष की कथा के बारे में। ऑप्शन डी, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में। बारे में तो आपको राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन डी। ऑप्शन डी क्या है हमारा सही उत्तर है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन डी में क्या दिया गया है? चंद्रगुप्त जो मौर्य के समय में जो राज दरबार था उसकी दुर दुर भी संधियों के बारे में, भीड़ संधियों के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन डी हमारा उत्तर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन डी सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number twenty, next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दिया गया है, मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीते? क्वेश्चन ट्वेंटी में क्या दिया गया? जो मालवा और गुजरात है, क्या क्या मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र पूछा गया है कि शासक का नाम बताइए जिसने पहली बार जीते हैं। <clears throat> पहली बार पूछा गया इसमें जिसने पहली बार क्या क्या जीते थे? मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र जीता था, उस शासक का नाम पूछा गया है। Option A Harsha, option B Skandagupta, option C Vikramaditya, option D Chandragupta Maurya. तो कौन सा शासक था वो जिसने पहली बार मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र जीता था? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी है इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन डी चंद्रगुप्त मौर्य हमारा सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य क्या है हमारा राइट आंसर है, सही उत्तर है। जिसने चंद्रगुप्त मौर्य वो शासक है जिसने पहली बार कौन कौन सा मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र जीते थे। पहली बार जो चंद्रगुप्त मौर्य ने जीते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन डी चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number twenty one. Question number twenty one दिया गया हमारा। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में क्या दिया गया है हमारा? क्वेश्चन नंबर है अब हमारा क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन ट्वेंटी वन दिया गया, इक्कीसवां क्वेश्चन दिया गया। इसमें पूछा गया किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की स्थापना की? क्वेश्चन ट्वेंटी वन में क्या दिया गया है? क्वेश्चन ट्वेंटी वन में पूछा गया है कि किसने, किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजवंश की किसकी, जो राजवंश की स्थापना की है? Option A Ashoka, option B Akbar, option C Ranjit Singh, option D Shivaji. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए अशोक इसका सही उत्तर होगा। अशोक क्या है हमारा सही उत्तर है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी वन का ऑप्शन ए अशोक इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का ऑप्शन ए अशोक क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number twenty two. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। तो क्वेश्चन ट्वेंटी टू में क्या दिया गया? निम्नलिखित किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? क्वेश्चन ट्वेंटी टू में पूछा गया है कि कौन सा वो शहर है, कौन सा शहर पूछा गया है जिसमें अशोक के शिलालेख नहीं है। तो अशोक के जो शिलालेख है वो कौन से शहर में नहीं है, आपको बताना है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में पूछा गया जो अशोक के शिलालेख है वो कौन से शहर में नहीं है। ऑप्शन ए नहीं पूछा गया है कि किस शहर में नहीं है। Option A Girnar, option B Kandahar, option C Pataliputra, option D Topra. तो बताइए कौन से शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आपको आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में पूछा गया है, जो शहर पूछा गया है कि जिसमें अशोक के शिलालेख नहीं है। इसका जो सही उत्तर होगा क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी पाटलिपुत्र। कौन सा शहर? जो पाटलिपुत्र शहर है उसमें जो है अशोक के शिलालेख नहीं है। तो कौन से शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? पाटलिपुत्र शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है। क्वेश्चन नंबर बाईस का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी, ऑप्शन सी क्या है हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे question number twenty three. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री दिया गया है।
क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में क्या पूछा गया? अर्थशास्त्र का कौन सा जो अर्थशास्त्र है उसका लेखक पूछा गया है कि किसके समकालीन था। जो अर्थशास्त्र का जो लेखक था वो समकालीन था। किसके समकालीन था? अर्थशास्त्र का। कौन से शास्त्र का? अर्थशास्त्र का जो लेखक था वो समकालीन था। ऑप्शन ए अशोक का, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त का, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का, ऑप्शन डी समुद्रगुप्त का। तो बताइए जो अर्थशास्त्र का लेखक था वो किसके समकालीन था? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में पूछा गया है जो अर्थशास्त्र का लेखक था वो किसके समकालीन था। तो जो इसका सही उत्तर होगा किसके समकालीन था? अर्थशास्त्र का जो लेखक था वो चंद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त का समकालीन था। कौन? जो अर्थशास्त्र का लेखक था वो चंद्रगुप्त का समकालीन था। तो क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन बी चंद्रगुप्त का इसका सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त का जो समकालीन था वो कौन था? अर्थशास्त्र का जो लेखक था वो चंद्रगुप्त के समकालीन था। चलिए क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है, सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty four. Next question क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, इसमें दिया गया नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में क्या पूछा गया है? क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में पूछा गया है जो नंद वंश के पश्चात जो मगध पर पूछा गया है कि कौन से राजवंश ने शासन किया था, किस पर? जो नंद वंश के जो पश्चात है, नंद वंश के बाद जो नंद वंश है उसके जो पश्चात है मगध पर, कौन से पर? जो मगध है उस पर कौन से राजवंश ने शासन किया? Option A Maurya, option B Shunga, option C Gupta, option D Kushan. Option D Kushan. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में पूछा गया जो नंदवंश था उसके पश्चात जो मगध पर कौन से कहीं पर जो मगध दिया है उस पर कौन से राजवंश ने शासन किया है? नंदवंश के बाद में पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए मौर्य क्या है इसका सही उत्तर है, मौर्य है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए मौर्य इसका सही उत्तर होगा। मौर्य क्या है हमारा सही उत्तर है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए मौर्य इसका सही उत्तर होगा। जो मौर्य था उसने नंदवंश के पश्चात मगध पर राजवंश मगध पर क्या किया था? मौर्य राजवंश ने। कौन से जो मौर्य राजवंश था उसने शासन किया था। किस पर? नंद वंश के पश्चात जो मगध था उस पर शासन किसने किया था? मौर्य ने। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर का ऑप्शन ए मौर्य इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव दिया गया है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में क्या दिया गया? मौर्य काल में शिक्षा का, किसका? जो शिक्षा है उसका सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। कौन सा काल पूछा गया है? जो मौर्य काल में, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। तो बताइए कौन सा केंद्र था जो मौर्य काल में, कौन से काल में? जो मौर्य काल में शिक्षा का जो सर्वाधिक जो प्रसिद्ध केंद्र था, क्या जो सबसे फेमस जो सेंटर था, कौन से काल में? जो मौर्य काल में जो शिक्षा का जो सर्वाधिक यानी कि सबसे जो फेमस केंद्र या सेंटर था वो पूछा गया है मौर्य काल के समय में। मौर्य काल में पूछा गया है शिक्षा का, किसका? जो शिक्षा है उसका पूछा गया है। Option A Vaishali, option B Nalanda, option C Takshashila, option D Ujjain. तो बताइए कौन सा वो केंद्र था, कौन सा वो केंद्र था जो मौर्य काल में सबसे फेमस केंद्र था, सबसे फेमस केंद्र था शिक्षा का। तो क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी तक्षशिला इसका सही उत्तर होगा। तक्षशिला क्या है हमारा सही उत्तर है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी तक्षशिला इसका सही उत्तर होगा। क्या सही उत्तर है? तक्षशिला हमारा सही उत्तर है। तक्षशिला इसका सही उत्तर होगा। जो मौर्य काल में शिक्षा का क्या था? सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। कौन था? तक्षशिला इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी तक्षशिला हमारा सही उत्तर है। जो सबसे फेमस केंद्र था शिक्षा का वो तक्षशिला था। किस समय में? मौर्य काल के समय में। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन सी तक्षशिला इसका सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में क्या पूछा गया है? मेघास्तनीज की पुस्तक का नाम क्या है? कौन सी पुस्तक पूछी गई है? मेघास्तनीज की जो पुस्तक है उसका नाम पूछा गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में पूछा गया है मेघास्तनीज की पुस्तक का नाम क्या है? तो बताइए जो मेघास्तनीज की पुस्तक थी उसका क्या नाम है? Option A Arthashastra, option B Rigveda, option C Purana, option D Indica. तो जो मेगास्थनीज की पुस्तक थी उसका क्या नाम है वो पूछा गया है। तो जो मेगास्थनीज की पुस्तक थी उसका नाम क्या है? तो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में पूछा गया है मेगास्थनीज की, किसकी? जो मेगास्थनीज है उसकी पुस्तक का नाम पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन डी इंडिका इसका सही उत्तर होगा। इंडिका क्या हमारा सही उत्तर है, इंडिका। तो मेगास्थनीज की पुस्तक का क्या नाम था? इंडिका। इंडिका जो पुस्तक थी वो मेगास्थनीज की पुस्तक थी। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर है। मेगास्थनीज की जो पुस्तक थी उसका क्या नाम था? इंडिका इसका सही उत्तर होगा। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन डी इंडिका इसका सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, question number twenty seven. Question number कौन सा है ये? ट्वेंटी सेवन दिया गया है। कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में क्या दिया गया हमारा? इसमें पूछा गया जिसके ग्रंथ में, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में क्या पूछा गया है? जो जिसके ग्रंथ में, किसके? जो जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है। तो बताइए किसका हुआ है वर्णन विशिष्ट रूप से? किसके? जो चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है। Option A Bhasa, option B Shudraka, option C Vishakhadatta, option D Ashvaghosha. तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में जो पूछा गया जिसके ग्रंथ में, किसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में ऑप्शन सी, क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन सी विशाखदत्त इसका सही उत्तर होगा। विशाखदत्त क्या हमारा सही उत्तर है, विशाखदत्त इसका सही उत्तर होगा। वह कौन है? विशाखदत्त है। विशाखदत्त इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन सी विशाखदत्त इसका राइट आंसर है। विशाखदत्त इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन सी विशाखदत्त इसका सही उत्तर होगा। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, question number twenty eight. Question number ट्वेंटी एट दिया गया है हमारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में क्या दिया गया है? वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह है। क्वेश्चन ट्वेंटी एट में दिया गया वह स्रोत बताइए जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह है। तो वह कौन सा स्रोत है जिसमें पाटलिपुत्र का जो प्रशासन है उसका वर्णन उपलब्ध है, अवेलेबल है? तो वो स्रोत पूछा गया है, वो सोर्स पूछा गया है। क्या पूछा गया है? सोर्स पूछा गया है, स्रोत पूछा गया है जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में क्या दिया गया है? Divyavadana, option B Arthashastra, option C Indica, option D Ashoka के शिलालेख। तो बताइए कौन सा वो सोर्स है या स्रोत है जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है? तो क्वेश्चन ट्वेंटी एट का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का जो राइट आंसर होगा, सही उत्तर होगा हमारा वो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ऑप्शन सी इंडिका। कौन सा वो स्रोत है? वो स्रोत इंडिका है जिसमें पाटलिपुत्र के, जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है। तो कौन सा स्रोत है वो जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है? इंडिका स्रोत में, इंडिका का जो स्रोत है उसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number twenty nine. Question number क्या है हमारा? ट्वेंटी नाइन दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में पूछा गया अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है। किसके? जो अशोक है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा पूछी गई है, प्रयुक्त भाषा है। तो बताइए जो अशोक के शिलालेख में जो प्रयुक्त जो भाषा है वो पूछी गई है। जो अशोक के शिलालेख है वो कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में पूछा गया है जो अशोक के शिलालेख है वो कौन सी भाषा में है? तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा? Sanskrit, option B Prakrit, option C Pali, option D Hindi. Option D Hindi. तो बताइए अशोक का वो कौन, अशोक के जो शिलालेख है वो कौन सी भाषा में बने हैं या प्रयुक्त हुए हैं, कौन सी भाषा में लिखे गए हैं, किसके जो अशोक के शिलालेख है वो भाषा पूछी गई है कि कौन सी भाषा है।
तो इसका जो सही उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी प्राकृत इसका सही उत्तर होगा। प्राकृत क्या है हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी प्राकृत इसका सही उत्तर है। जो अशोक के शिलालेख थे वे प्राकृत भाषा में प्रयुक्त हुए हैं। कौन सी भाषा में? प्राकृत भाषा में प्रयुक्त हुए हैं। किसके? जो अशोक के शिलालेख थे वो प्राकृत, जो प्राकृत भाषा उसमें प्रयुक्त हुए हैं। तो क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number thirty. Next question दिया गया है क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नलिखित में किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? क्वेश्चन थर्टी में क्या दिया गया हमारा? क्वेश्चन थर्टी में पूछा गया निम्नलिखित जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से किस निम्नलिखित में किस मौर्य राजा ने मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो कौन सा राजा था जिसने राजा ने कौन सा राजा ने दक्कन की किसकी जो दक्कन की विजय थी वो प्राप्त की थी? तो कौन सा वो राजा था, कौन सा वो मौर्य राजा पूछा गया है कि जिसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी। कौन सी विजय? जो दक्कन की विजय थी वो प्राप्त की थी। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा? Ashoka, option B Chandragupta, option C Bindusara, option D Kunal. Option D क्या है हमारा? कुणाल। तो बच्चों बताइए कौन सा वो राजा था जिसने मौर्य, कौन सा वो मौर्य राजा पूछा गया है जिसने दक्कन की विजय, कौन सी विजय जो दक्कन की विजय है वो प्राप्त की थी। तो इसका क्वेश्चन नंबर थर्टी का, क्वेश्चन नंबर थर्टी का चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त क्या हमारा सही उत्तर है। तो ऑप्शन बी चंद्रगुप्त इसका सही उत्तर होगा। जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसने, चंद्रगुप्त मौर्य कौन था? जो चंद्रगुप्त मौर्य राजा था उसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी। तो जब जो दक्कन है कौन सा, जो दक्कन विजय है वो किसने प्राप्त की थी? मौर्य राजा जो चंद्रगुप्त था उसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी, दक्कन की विजय प्राप्त की थी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का option B, question number thirty का ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। चंद्रगुप्त इसका सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त क्या है हमारा सही उत्तर है, जिसने चंद्रगुप्त कौन है? चंद्रगुप्त वो मौर्य राजा है जिसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी, जिसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी। तो क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है।
तो कौन सा जो चंद्रगुप्त है वो राजा था जिसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी। तो क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty one. Question number thirty one है, इसमें पूछा गया है मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया। क्वेश्चन थर्टी वन में क्या पूछा गया है, जो मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया। क्वेश्चन थर्टी वन में पूछा गया है जो मेगास्थनीज है उसने भारतीय समाज को, जो भारतीय समाज था उसको कितने श्रेणी या फिर कितने कैटेगरी में, कैटेगरी में विभाजित किया है, कितने कैटेगरी में डिवाइड किया है, ये पूछा गया है। कौन? मेगास्थनीज ने। मेगास्थनीज ने जो भारतीय समाज था हमारा उसको कितने श्रेणियों में विभाजित किया। ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन डी सात। तो बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का सही ऑप्शन बताना है, सही उत्तर आपको चुनना है। जो मेगास्थनीज है उसने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों और कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का जो सही उत्तर होगा, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का ऑप्शन डी सात इसका सही उत्तर होगा। सात क्या हमारा सही उत्तर है, जो सात में डिवाइड किया था भारतीय समाज को, जो कैटेगराइज किया था, डिवाइड किया था, कितने सेवन पार्ट में डिवाइड किया था किसने? मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को सात श्रेणियों में विभाजित किया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का ऑप्शन डी सात इसका सही उत्तर होगा। सात क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, question number thirty two. Next question दिया गया question number thirty two. Question number thirty two में क्या पूछा गया है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है। क्वेश्चन थर्टी टू है हमारा, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है। क्वेश्चन थर्टी टू में पूछा गया है जो कौटिल्य है, जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र पूछा गया है कि उसमें किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है। तो कौन सा पहलू है जिस पर प्रकाश डाला गया है, किसमें, जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र दिया गया उसमें किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है।
क्वेश्चन थर्टी टू में दिया गया है हमारा जो कौटिल्य के अर्थशास्त्र, कौन सा जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उसमें पूछा गया कि कौन से पहलू पर प्रकाश डाला गया है। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है हमारा आर्थिक जीवन, ऑप्शन बी राजनीतिक नीतियाँ, ऑप्शन सी धार्मिक जीवन, ऑप्शन डी सामाजिक जीवन। तो बताइए जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र था, क्या जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उसमें कौन से पहलू पर प्रकाश डाला गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राजनीतिक जो नीतियाँ थी, ऑप्शन बी राजनीतिक नीतियाँ, राजनीतिक नीतियाँ क्या है इसका सही उत्तर है। तो कौन से पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो जो राजनीतिक नीतियाँ है उस पर प्रकाश डाला गया है, उसके पहलू पर प्रकाश डाला गया है। कौटिल्य के कौन से जो अर्थशास्त्र है, किसका जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उस पर, उसमें जो प्रकाश डाला गया है राजनीतिक, राजनीतिक जो नीतियाँ थी उस पर प्रकाश डाला गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का ऑप्शन बी राजनीतिक नीतियाँ इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, question number thirty three. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में पूछा गया निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? क्वेश्चन थर्टी थ्री में दिया गया निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? तो क्वेश्चन थर्टी थ्री में क्या पूछा गया? वो क्षेत्र पूछा गया है जो अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था, जो अशोक के साम्राज्य में नहीं था वो क्षेत्र, वो एरिया पूछा गया है तो जो अशोक के साम्राज्य में नहीं आता था। Option A Afghanistan, option B Bihar, option C Sri Lanka, option D Kalinga. तो बताइए कौन सा वो क्षेत्र था जो अशोक के साम्राज्य में नहीं आता था, जो अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था, अशोक का साम्राज्य नहीं था जहाँ पर, वो पूछा गया क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का एरिया वो कौन सा था जिसमें अशोक का साम्राज्य नहीं चलता था। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है इसका ऑप्शन सी श्रीलंका इसका सही उत्तर होगा। श्रीलंका क्या है हमारा सही उत्तर है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शन सी श्रीलंका इसका सही उत्तर होगा। श्रीलंका क्या है इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शन सी श्रीलंका हमारा सही उत्तर है। तो जो श्रीलंका थी उसमें क्या था, जो अशोक का साम्राज्य नहीं था, सम्मिलित नहीं था। तो श्रीलंका वो एरिया है, वो क्षेत्र है जहाँ पर अशोक का साम्राज्य सम्मिलित नहीं था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शन सी श्रीलंका इसका सही उत्तर होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Question number thirty four. Question number thirty four दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में क्या दिया गया? जो पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? क्वेश्चन थर्टी फोर में पूछा गया पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? तो पाटलिपुत्र बताइए वो कौन सा शासक था जिसने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो क्वेश्चन थर्टी फोर में पूछा गया है जो पाटलिपुत्र का वो कौन सा शासक था, पाटलिपुत्र का वो शासक पूछा गया है जिसने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई। तो कौन सा शासक था जिसने पाटलिपुत्र को सबसे पहली बार अपनी राजधानी बताए बनाई या सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी, उस शासक का नाम पूछा गया है। Option A Chandragupta Maurya, option B Ashoka Mahan, option C Chandragupta Vikramaditya, option D Kanishka. Option D Kanishka. तो कौन सा शासक था जिसने सर्वप्रथम अपनी राजधानी क्या बनाई थी? पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाई थी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य क्या है हमारा सही उत्तर है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही उत्तर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य क्या है हमारा सही उत्तर है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सर्वप्रथम जो पाटलिपुत्र था उसे अपनी राजधानी बनाई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number thirty five. Question number thirty five दिया गया हमारा, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था। क्वेश्चन थर्टी फाइव में पूछा गया है जो पाटलिपुत्र में स्थित, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था, मुख्यतः बना था। तो बताइए जो पाटलिपुत्र में स्थित जो चंद्रगुप्त का महल था, कौन किसका महल? चंद्रगुप्त का महल पूछा गया है। जो पाटलिपुत्र में बना था, स्थित था, वो मुख्यतः किसका बना था, क्या चीज़ उसमें यूज हुई थी जिससे वो महल बनाया गया था? तो ऑप्शन ए ईंटों का, ऑप्शन बी पत्थर का, ऑप्शन सी लकड़ी का, ऑप्शन डी मिट्टी का। ऑप्शन डी मिट्टी का। तो बताइए किससे चंद्रगुप्त का महल बना था जो पाटलिपुत्र में स्थित था, पाटलिपुत्र में स्थित था, तो किससे, किस चीज़ से वो बना था वो महल?
बनाया गया था? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन सी लकड़ी का। लकड़ी का क्या था? वो महल था जो पाटलिपुत्र में स्थित था। चंद्रगुप्त का जो महल था वो पाटलिपुत्र में स्थित था, वो मुख्यतः बना था वो लकड़ी का बना था, लकड़ी का बना था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। लकड़ी का वो महल था जो चंद्रगुप्त का महल था, जो बना कहाँ पर था? पाटलिपुत्र में स्थित था, पाटलिपुत्र में बनाया गया था, वो लकड़ी का महल था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number thirty six. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स दिया गया है, इसमें पूछा गया है बराबर जहानाबाद जिला, बराबर जहानाबाद जिला की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? क्वेश्चन थर्टी सिक्स में पूछा गया है बराबर जहानाबाद जिला की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? आश्रय गृह के रूप में किया। तो बताइए जो बराबर था यानी कि जो जहानाबाद जिला था, कौन सा? जहानाबाद जिला की जो गुफाएं थी, क्या जो गुफाएं थी उसका जो उपयोग था वो किसने जो आश्रय गृह के रूप में किया, आश्रय किया उसमें कौन था वो? ऑप्शन ए आजीविकाओं ने, आजीविकों ने, ऑप्शन बी थारुओं ने, ऑप्शन सी जैनों ने, ऑप्शन डी तांत्रिकों ने। तो बताइए उस गुफा जो वे गुफा थी जहानाबाद जिला में, वो उन गुफाओं का जो उपयोग आश्रय गृह के रूप में किसने किया था? Question number thirty six, question number thirty six का ऑप्शन ए आजीविकों ने उसे आश्रय गृह के रूप में उपयोग किया था। किसे? जो जहानाबाद जिला की गुफा थी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number thirty seven. Question number thirty seven आ गया अब हमारा। इसमें पूछा गया किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था? क्वेश्चन थर्टी सेवन में पूछा गया है किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का जो प्रभाव था वो पश्चिम भारत तक फैला हुआ था। क्वेश्चन थर्टी सेवन में पूछा गया है वो अभिलेख पूछा गया है कौन सा, जो किस अभिलेख की बात हो रही है, उस अभिलेख की कौन सा अभिलेख था जिसमें यह साबित होता है, क्या क्या साबित होता है कि जिसमें जो चंद्रगुप्त का प्रभाव था, क्या जो चंद्रगुप्त का प्रभाव था वो पश्चिम भारत तक फैला हुआ था। वो अभिलेख पूछा गया है जिसमें ये बात है उससे ये साबित होता है, कौन से अभिलेख से ये साबित होता है कि जो चंद्रगुप्त का प्रभाव था वो पश्चिम भारत तक फैला हुआ था। ऑप्शन ए कलिंग अभिलेख, ऑप्शन बी अशोक का गिरनार अभिलेख, ऑप्शन सी रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख, ऑप्शन डी अशोक का सोपारा अभिलेख। तो बताइए कौन सा अभिलेख था जो ये साबित करता है कि चंद्रगुप्त का जो प्रभाव था वो पश्चिम भारत तक फैला हुआ था, स्प्रेड था। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का सही उत्तर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का जो अभिलेख था, कौन सा अभिलेख था वो? रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख। कौन सा अभिनय अभिलेख साबित करता है कि जो चंद्रगुप्त का प्रभाव था वो पश्चिम भारत तक फैला था? रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख ये साबित करता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले गए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। Question number thirty eight. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट दिया गया, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। क्वेश्चन थर्टी एट में पूछा गया है, वह स्तंभ पूछा गया, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो बताइए वो स्तंभ पूछा गया है किसमें, जो स्तंभ में, जिस स्तंभ में अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है वो कौन सा स्तंभ है जिसमें अशोक ने अपने आप को या स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। ऑप्शन ए मस्की का लघु स्तंभ, ऑप्शन बी रुम्मिन देही स्तंभ, ऑप्शन सी क्वीन स्तंभ, ऑप्शन डी भ्रा, ऑप्शन डी में क्या है भाबरू, भाबरू स्तंभ। तो बताइए कौन सा स्तंभ था वो जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का ऑप्शन डी भ्राबू, भाबुरू, भाबरू जो स्तंभ था वो भाबरू, भाबरू स्तंभ क्या था जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले गए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। Question number thirty nine. Next question क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन दिया गया है। तो क्वेश्चन थर्टी नाइन में क्या दिया गया है? इसमें दिया गया सूची फर्स्ट और सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें सूची फर्स्ट और सूची सेकंड आपको दी गई है। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड आपको दी गई है। चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या दिया गया है।
इसमें दिया गया चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त क्या था? सैंडो, सैंड्रोकोट्स, चंद्रगुप्त सैंड्रोकोट्स। जो बिंदुसार था वो अभी मित्रघात था, और जो अशोक था, अशोक क्या था? पियदर्शी। और जो चाणक्य था वो विष्णु गुप्त। तो इसका क्या बनता है? दो तीन एक चार। दो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड में क्या बना? दो तीन एक चार बनता है। चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में दो तीन एक चार यानी टू थ्री वन फोर दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन इसमें दो तीन एक चार, तो ऑप्शन सी में, ऑप्शन सी में क्या दिया गया हमारा? टू थ्री वन फोर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के ऑप्शन सी में टू थ्री वन फोर दिया गया है। तो यही हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। Question number forty, question number forty में क्या दिया गया है हमारा? भार प्रथम क्वेश्चन फोर्टी में दिया गया प्रथम भारतीय समा साम्राज्य स्थापित किया गया। क्वेश्चन फोर्टी, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज की MARATHON CLASS का। क्वेश्चन फोर्टी में पूछा गया है प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया। जो प्रथम भारतीय साम्राज्य था वो स्थापित किसके द्वारा स्थापित किया गया था? भारतीय साम्राज्य पूछा गया है जो स्थापित किया गया था, तो प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया। <coughs> ऑप्शन ए कनिष्क द्वारा, ऑप्शन बी हर्ष द्वारा, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा, ऑप्शन डी समुद्रगुप्त द्वारा। तो बताइए जो प्रथम भारतीय साम्राज्य था वो किसके द्वारा स्थापित किया गया था? कनिष्क के द्वारा, हर्ष के द्वारा, या फिर चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा, या समुद्रगुप्त द्वारा? तो किसके द्वारा जो भारतीय साम्राज्य था पहली बार प्रथम स्थापित किया गया? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का, क्वेश्चन नंबर फोर्टी का ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा इसका सही उत्तर होगा। चलिए जो आपको, चलिए बच्चों ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, ये भी हमने कर लिया।
आपको MARATHON CLASS और टेस्ट कंटिन्यू मिल रहा है। आपको जो क्लास में रेगुलरिटी बनानी पड़ेगी, क्लास कंटिन्यू करनी पड़ेगी। आगे की की-, क्लास के साथ साथ आपको जो पीछे की क्लास हो चुके, पीछे जो क्वेश्चन कराए जा चुके वे भी आपको साथ साथ करने हैं, साथ साथ आपको वे लेके चलने हैं, नहीं तो आप पीछे का भूलते रहोगे और आगे का याद रहेगा। इसी तरह आपकी तो जो एग्ज़ाम में आपको सिलेक्शन चाहिए उसके लिए आपको सब कुछ आना चाहिए, एक एक क्वेश्चन का आंसर आपको पता होना चाहिए। चलिए, जो आपके आज, जो आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो, क्लासेस अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे YouTube चैनल pariksha sahpathi को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो मिलती रहे। Thank you.